हेलो स्टूड़न्ट आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बीए पर्थमबर्स के सेकंड सेमस्टर विशा संस का साहित का भाग साथ भाग छे हम करवा चुके हैं वो प्लेलेस्ट में पड़े हुगे हैं तो आप देख सकते हैं उसमें पूरे 300 कुष्चन हैं आज हम सुरूरात करेंगे 301 कुष्चन से स्टूड़न्ट यह बहुत हिमात्यपूर कुष्चन है यह नहीं कुष्चन हम ऐसे आपके पेपर में कुष्चन आएंगे तो आप इसे ज्यादा ज्यादा देखिए और अपने दोस्तों तक हमारी लिंक पहुचाईए तो चलिए वीडियो करते हैं शुरू कुष्चन नमबर 301 दंडी के काब में है पदलालित कुष्चन नमबर 302 अंबिकादत ब्यास का जन में हुगा जैपूर में हुगा कुष्चन नमबर 303 ब्यास जी प्रशिद्ध हुगे सिवराज बिजियम उनकी करती थे जिनसे वह प्रशिद्ध हुए थे कुष्चन नमबर 304 वासवदत्ता कर नामक है कंदर प्रकेत्तु है कुष्चन नमबर 305 सुवंधु की काब बसेली है गोडी कुष्चन नमबर 306 वासवदत्ता एक है कथा है वासवदत्ता एक कुष्चन नमबर 307 आचार बिश्वनात की करती है साहत तिदरपन बिश्वनात जी की करती है कुष्चन नमबर 308 आचार बिश्वनात का संपरदाय था वैशनव संपरदाय था कुष्चन नमबर 309, आचार विश्वनात के पुत्र का नाम था अनंतिदास कुष्चन नमबर 310, नर सिंग का बेकी रचैता थे विश्वनात कुष्चन नमबर 311, लच्छमी का उपदेश वर्णे थे सुकनास उपदेश में कुष्चन नमबर 312, संस्क्रत गद साहते के भेद हैं, दो भेद हैं कुष्चन नमबर 313, कथा का स्वरूप होता है, कभी कल्पित स्वरूप होता है कासे कथा कासे कभी कल्पित, आप इसे इस्ट्रेक से याद रख लेजिए कुष्चन नमबर 314, उच्छ वास में नहीं वरणेत होती है, क्या नहीं वरणेत होती है, कथा नहीं कुष्चन नमबर 315, वास वदत्ता की रचनाकार हैं, सुबंधू कुष्चन नम्बर 316, नीती सास्त्र में निपोन था, चंदरा पीड था, नीती सास्त्र में निपोन कुष्चन नम्बर 317, प्रिभाकर बर्धन की माता का नाम था, यसो वती नाम था कुश्चन नमबर 318 कादंबरी में लच्छमी का उपदेश देता है चंदर पीड देता है कुश्चन नमबर 319 सेना पती भंड आया था कादंबरी में आया था कुश्चन नमबर 320 पिंजरे में कौन बंद था सुक पिंजरे में बंद था कुष्चन नम्बर 321, पुंडरी की पात्र है, कादंबरी जो कथा है उसका पुंडरी की पात्र है कुष्चन नम्बर 322, पुंडरी की माता का नाम था लक्षिमी कुष्चन नम्बर 323, कादंबरी का मुख्रस है स्रंगार कुष्चन नंबर 324, कादंबरी में प्रियुक्त गुण है पाउंचाली कुष्चन नंबर 325, बाण के पास सब्दों का अथाय भंडार है यह कथन है पंडित स्याम कुमार चतुरवेर्दी का कुष्चन नंबर 326, नीती सास्त्र में निपुण था चंदरा पीड कुष्चन नंबर 327, सुबंदू ने मुख्यता अलंकार प्रियोग किया है सिलेश अलंकार प्रियोग किया है कुष्चन नंबर 328, अनुवाद सब्द का संबंध किस धातु से है वद धातु से अनुवाद का संबंध है कुष्चन नमबर 339, वद धातु में कौन सा प्रत्य लगाने से वाद सब्द बनता है, घ्या प्रत्य लगाने से वाद सब्द बनता है, कुष्चन नमबर 330, संस्कृत में लिंग होती हैं, तीन लिंग होती हैं संस्कृत में, पुल लिंग, इस्त्री लिंग, नपूसक कुश्चन नमबर 331, बाद का अर्थ है कथन, कुश्चन नमबर 332, संस्कृत में कितने बचन होते हैं, तीन बचन होते हैं, एक बचन, दुई बचन और बहु बचन, कुश्चन नमबर 333, संस्कृत में दसलाकार होते हैं, जिसमें पांच ज्यादा प्रमुक होते हैं, कुश्चन नमबर 334 संस्क्रत में पुरुष होते हैं पर्थम पुरुष, दुतिये पुरुष, तृतिये पुरुष जिसे हम पर्थम पुरुष कहते हैं माध्यम पुरुष भी कहते हैं और उत्तम पुरुष भी कहते हैं कुश्चन नमबर 335 एक भासा को दूसरी भासा में परिवर्तन का नाम है अनुवाद किसी भासा को जब दूसरी भासा में हम लिखेंगे तो वो अनुवाद कहलाता है किस कुश्चन नमबर 336 मद्यम पुरुष्का करता नहीं है अहम नहीं है मध्यम पुरुष का जो करता होता है जैसे त्वम होता है यू एम यू आम ऐसे होता है कुश्चन नमबर 337 करता कारक का चिन है ने करता का जो चिन होता है पहचान वो ने होता है कुश्चन नमबर 338 संस्क्रत मिलाकारों की संख्यदा से यह हम उपर बता चूक है है, रिपीट हो गया है question Question number 349 क्रिया के संपादक को कहते हैं कर्ता जो क्रिया को करता है, वही करता कहलाता है Question number 344 रोचे, आर्थे कि धात्यू दो के साथ किस विवाक्ती का प्रियोग होता है? चतुर्थी विवाक्ती का प्रियोग होता है रूच कुश्चन नमबर 341 समाहा के योग में विवाक्ती होती है तिरतिया विवाक्ती होती है समाहा के योग में कुश्चन नमबर 342 सर्वताहा के योग में कारक होता है कर्म कारक कुश्चन नमबर 343 संस्कृत में धातुगों के पिरकार हैं परिश्मपदी, आत्मेनपदी और उभाईपदी कुश्चन नमबर 344 संस्कृत के वाच्च हैं तीन वाच्च होते हैं संस्कृत में कर्तिवाच, कर्मबाच और भावाच कर्ती बाच में कर्ता प्रधान होता है, कर्म बाच में कर्म प्रधान होता है और भाव बाच में कर्म ही प्रधान होता है कुश्चन नमबर 345 निम्ने में सब्तिमी बिभाक्ती का प्रियोग है गोशू सब्तिमी बिभाक्ती की प्रमख पहचान होती है लाश्ट में सू आता है कुश्चन नमबर 346 हल संदी के प्रकार है साथ प्रकार है हल संदी के कुश्चन नमबर 347 ता का चा हो जाता है सुचुत संदी में ता का चा हो जाता है कुश्चन नमबर 348 रामस सेती में संदी है सुचुत संदी कुष्चन नमबर 349 प्रस्ण में प्रस्धन नहां किस नियम से बनता है सुचुत्य का अपवाद है कुष्चन नमबर 350 रामा सश्ठ में संधी है सुचुत्य संधी यह हो गए हमारे पूरे 350 कुष्चन इसके आगे के कुष्चन हम आपको अगले भाग में देंगी हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना थेंगे